पशें बंगाल में डॉक्टर्स पर हमले और मम्ता सरकार की रवये की विरोध में दूसरे दिन भी लखनों में के जीम्यू की रेजिडेंट डॉक्टर ने भी काली पट्टी बांद कर सांकेतिक विरोध प्रदर्शन किया आला कि OPD जारी रखी गई डॉक्टर्स ने साफ कर दिया कि फिलाल चांती पूर्वक विरोध किया जा रहा है लेकिन जरूरत पड़ी तो पूरी तरह कारे बहिशकार भी किया जा सकता है जुनियर डॉक्टर के साथ मारपीट के मामले में पूरे देश में काफी आक्रोश है और डॉक्टरों में भी काफी आक्रोश देखा जा रहा है। काली पट्टी बाने ही गई है वो लगाता 2 दीनों से इस छली पट्टी गान करके जो मरी जा रहे हैं घृचल में ढरते हैं जा कि दा क्या मांगहें जिस हमारी मांगे हैं कि इस से अब पिछले कुछ दिन में जो घटना हुई है वो बहुत ही भयावा है और यह पहले भी होता राहा है अब भी हो रहा है और आगे भी होता रहेगा तो हमारी मांगें कि ऐसा एक्ट लाया जाए जिससे हम में भविष्ट में असे जिना उत्पन होगा है गटनाएं पर घटनाएं होती हैं और इनसान का फिर मनोबल टूटता है और वो धीरे धीरे फिरे कितनी बड़ी स्ट्राइक में या इतने मास लेविल रेजिगनेशन में कनवर्ट हुआ है हुआ क्या है आप वहां पे अगर वहां के लोगों से पूछेंगे तो वहां के बच्चे खट्टे होके एक अकैडमिक बिल्डिंग में रह रहे हैं उनके पास कोई सेक्यॉरिटी ऑप्शन नहीं है वहां पे खुले पत्थर मारे जा रहे हैं भी एक न्यूज आई है कि हाँ यह चीज उनके साथ गलत तरीके से हुई है तो उसके लिए प्रॉपर मेडिको लीगल लॉज है वो कोर्ट में जाए वहां पे केस करें इन्वेस्टिगेशन कराएं डॉक्टर पे केस करें लेकिन ये तो किसी को इसाज़त नहीं होनी चाहिए गौर्मेंट को इस इतने बड़ इंस्टिटूशन में दोसों लोग घुसते हैं डॉक्टर को मारते हैं और निकल जाते हैं अंदोलन कर रहे हैं इसे और भी आगे बढ़ाएंगे मार्च निकाल लेंगे साथ इस्टाइक पी बैठना पड़े लेकिन जब तक मांग मतलब पूरी नहीं होती तो जाना पड़े तो हम उससे गुरेज नहीं करेंगे जो घटना हुई है उससे वो काफी खफा है काफी रोश है उस घटना को ले करके और उसका काफी विरोध करते हैं जिस तरीके से आम तोर पर देखा जा रहा है कि डॉक्टरों के प्रती लोगों का रवेया है उनको आकर क हॉस्पिटल मा करके घुज जाते हैं और मारते हैं तो ये काफी निराशा पूर्ण है उसको ले करके केंच सरकार को एक नीती बनानी चाहिए एक कानून पास करना चाहिए और उनको सुरक्षा मोहिया करवानी चाहिए